कड़वा है मगर सत्य है। एक, जिस इंसान को सच बोलने की बीमारी है वह इंसान कहीं पर भी एडजस्ट नहीं हो सकता है, ना समाज में, ना परिवार में, ना ऑफिस में, ना रिश्तेदारों में। बात कड़वी है पर सच्ची है। दो, लोग अधिक खुशी में नज़र और अधिक दुख में नमक ज़रूर लगाते हैं। तीन, पैसा वो साबुन है जो आज के ज़माने में हर तरह के दाग साफ कर देता है। कड़वा है पर सच है। चार, कड़वा है पर सत्य है। लड़कियां पसंद की जाती हैं सुंदरता और दहेज देखकर, संस्कार और गुण तो विवाह के बाद देखे जाते हैं। नंबर पाँच, जहाँ समझदार बनकर अपनी खुशी लुट जाए वहाँ बेवकूफ़ बनकर ही जीना बेहतर होता है। छः, श्री कृष्ण कहते हैं, जिनका मिलना भाग्य में होता है भगवान उनको किसी न किसी रूप में मिला ही देते हैं। नंबर सात, जब तक किसी बात की पूरी जानकारी ना हो तब तक हमें मौन ही रहना चाहिए, क्योंकि अधूरा सत्य झूठ से कहीं ज़्यादा खतरनाक होता है। नंबर आठ, आजकल के लोग गरीबी देखकर मुंह मोड़ लेते हैं और पैसे देखकर रिश्ता बनाते हैं। कड़वा है पर सत्य है। नौ, जो नसीब में होगा वो खुद चलकर आएगा और जो नहीं होगा वो आकर भी चला जाएगा। कड़वा है पर सत्य है। दस, तुम नीचे गिर के देखो कोई नहीं आएगा उठाने, तुम जरा उठकर तो देखो सब आएंगे तुम्हें गिराने। कड़वी बात है पर सच है। ग्यारह, किसी भूखे से पूछकर देखो रोटी की खुशबू सब पर भारी है। बारह, बात कड़वी है पर सच है। अगर औरतें बर्दाश्त करना छोड़ दें तो दुनिया के आधे से ज़्यादा घर बर्बाद हो जाएंगे। नंबर तेरह, बात कड़वी है पर सच है। जिस दिन हम ये समझ जाएं कि सामने वाला गलत नहीं है, सिर्फ उसकी सोच हमसे अलग है, उस दिन जीवन से दुख समाप्त हो जाएंगे। नंबर।
चौदह, ये कलयुग का सच है। एक पिता अपने पांच बच्चों का पेट रोज भर सकता है, लेकिन वह पांच बच्चे अपने पिता का पेट नहीं भर सकते हैं। इसलिए कभी भी अपने माँ बाप को अकेला मत छोड़ना, क्योंकि तुम अपने आप को भी बेच दोगे तब भी उनका कर्ज नहीं चुका पाओगे। नंबर पंद्रह, पत्नी का सच। पति अगर अपनी पत्नी को प्यार से रखे तो औरत अपना मायका भी भूल जाती है, लेकिन वही पति अपनी पत्नी को दुख दे तो उस पत्नी को सबसे पहले उसे अपना मायका ही याद आता है। कड़वी है पर बिल्कुल सत्य बातें हैं। हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।